विडियो में नंबर्स को अलग-अलग तरीके से कैसे रिप्रेजेंट करना है ये सीखा उसमें हमने देखा था कि मैचिंग डायस नंबर्स तो आज की हमारी एक्टिविटी है डायस नंबर्स पर ही हमें उसके लिए सबसे पहले हमारी एक्टिविटी शीट जिसे हम गेम शीट भी कह सकते हैं वह इस तरह से बना लेनी है इसके लिए हमें सिर्फ रिक्वार्मेंट है वन पेपर वन डायस और 6 मारकर या कोई भी टोकन्स की गेम बहुत ही सिंपल है, हमें डाइस को रोल करना है, उस पर के जो डॉट से उसे काउंट करना है, जो भी नंबर है उस नंबर को मैच करके उस पे का एक टोकन, एक घर या एक स्टेप आगे बढ़ाना है, तो हमारा गोल है कौन सा नंबर सबसे जादा बार रोल होता है, तो इंशॉट इस रेस इस एक्टिविटी को हम नाम देते है डायस रेस गेम यहां पर आप आपके बच्चों को यह एक्टिविटी शीट रेडी कर दीजिये और वने खेलने के लिए कहिए मैंने अभी ही यह शीट बनाई है और यहां रियांज केलने के लिए बहुत उस नमबर का token एक घर आगे जाएगा देन डाइस रूल किया नमबर आया फोर वन भी काफी तेजी से बढ़ने जा रहा है फायू ने ओपनिंग कर दी फोर लेट पाइब फोर जी देगा सब खुले जो भी नमबर का token दस नमबर पे सबसे पहले पहुचता है वो होगा winner of the game यह game का मोटो यही है कि बच्चों को खेल खेल में ही हम नमबर इडेन्टिफिकेशन का speed up करा रहा है वो बहुत attentive होकर dots counting, number identify करके race में participate करते हैं वो अके लिए भी इस game को खेल सकते हैं enjoy कर सकते हैं who is the winner? six see happiness smile on your child face it's great तो यहाँ पे game का विनर है dice number six इसके अलावा बच्चे यहाँ नहीं चीज़ सिकते हैं जो है ordinal number what is ordinal number? ordinal number means putting things in a sequence जैसे race में first, second, third कौन है? यह हम पूछ सकते हैं कि four number dots वाला dice number race में कौन से number पे है? and that's is the ordinal number first number is six then the second number is five and four five and four on second number, right? then third number is one is one then fourth number is two and the fifth number and the last one is three three in this activity में हमने two topic cover किये है the first one is quick number identification and matching the number and second one is ordinal number I hope तुमें यह अच्टिविटी अच्छी लगी होगी और आप अपने बच्चों के साथ यह खेलिए comment box में कमेंड करके जरूर बताये कि आपको यह एक्टिविटी कैसी लगी कि अच्छी लगी तो प्लीज लाइक, शेर, सब्सक्राइब ज़रू कीजिएगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाबाई, टेक केर थैंक्यू सो मच